ओके, तो हम यहाँ पे जो है एक नया सीरीज शुरू कर रहे हैं हमारे चैनल पे। यहाँ पे जो है मैं आपको एक कंपनी चूज़ करवाऊंगा। जैसे कि अभी मैंने पहला एपिसोड है तो मैंने अपने से एक कंपनी चूज़ कर लिया जो मुझे अच्छा लगा। उस कंपनी के जितने एक्सेसरीज हो सकते हैं उतने एक्सेसरीज मैं आपको यहाँ पे बाय करूंगा और आपको उनके बारे में बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि क्या आपको वो एक्सेसरीज बाय करनी चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे जो है आज मेरे पास ऐसा ही एक ब्रांड है जिसका नाम है लैप केयर। ये जो ब्रांड है मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा क्योंकि यहाँ पे इनके एक्सेसरीज जो है वो यहाँ पे मार्केट में बाकी सारे लोग जो प्रोवाइड कर रहे हैं उससे काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती दाम में ये जो है यहाँ पे एक्सेसरीज प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। चलिए देखते हैं इनकी एक्सेसरीज कैसे रहती हैं। सबसे पहले मैंने इनका जो है ये यूएसबी टाइप सी वाला डोंगल यहाँ पे जो है यूज़ किया हुआ है। काफ़ी बढ़िया डोंगल है। यहाँ पे जो है मैं इसको अपने मैकबुक के साथ यूज़ कर रहा था। डेफिनेटली ये जो है मैकबुक के साथ यूज़ करने के लिए बनाया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइप सी पोर्ट है। और सबसे बढ़िया बात मुझे इसकी लगी है कि इसका जो टाइप सी पोर्ट है वो यहाँ पे गोल्डन पोर्ट दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं गोल्ड प्लेटेड है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। और गाइस इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये है पंद्रह सौ रुपये का। पंद्रह सौ रुपये के अंदर में आपको gold plated USB type C देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। साथ में यहाँ पे जो है आपको एक एचडीएमआई पोर्ट देखने को मिलता है, जिसमें आप यहाँ पे फोर के थर्टी हर्ट्ज तक का मैक्सिमम आउटपुट ले सकते हैं। और अगर आपके पास टेन एटी पी डिस्प्ले है तब भी आप यहाँ पे टेन एटी पी सिक्सटी हर्ट्ज तक का पूरा यहाँ पे आउटपुट ले सकते हैं। साथ में इसमें आपको दो यूएसबी का पोर्ट देखने को मिलता है, जो है यूएसबी 3.0, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। और साथ ही साथ यहाँ पे ये दोनों जो स्लॉट्स दिए गए हैं, ये दोनों जो पोर्ट दिए गए हैं वो मुझे सबसे बढ़िया लगे हैं। यहाँ पे आपको छोटा वाला माइक्रो एसडी कार्ड लगाने का भी जगह मिलता है और बड़ा वाला जो माइक्रो एसडी कार्ड होता है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि मैं यहाँ पे डीएसएलआर पे शूट करता हूँ तो मुझे वो मेमोरी कार्ड निकाल करके जो है अपने लैपटॉप पे फाइल्स ट्रांसफर करनी होती है एडिटिंग के लिए। तो डेफिनेटली ये जो है मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा एक तगड़ा डोंगल निकल करके आता है। पंद्रह सौ रुपये के अंडर में इसमें जो क्वालिटी और जो स्पीड मिल रही है और जो यहाँ पे चीज़ें ये प्रोवाइड कर रहा है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे यहाँ पे। और इसका जो फोर के का आउटपुट है एचडीएमआई के थ्रू वो मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा है, क्योंकि पंद्रह सौ रुपये के अंडर में मुझे ये एकमात्र डोंगल देखने को मिला जिसने एक्चुअल में फोर के थर्टी हर्ट्ज तक का जो है आउटपुट मुझे दिया है। तो यहाँ पे पहला प्रोडक्ट जो था लैप केयर का, उसको मैं यहाँ पे देना चाहूंगा four point eight out of five. काफी तगड़ा प्रोडक्ट निकला यार यहाँ पे। ये देखते हैं, ये जो है यहाँ पे यूएसबी 3.0 हब है जो आप यहाँ पे अपने पीसी के साथ यूज कर सकते हैं। अगर अपने पीसी में या फिर अगर आपके लैपटॉप में जो है काफी कम यूएसबी पोर्ट्स है तब आप इसमें यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये कुछ इसी तरीके का दिखता है, सेम दिखता है यहाँ पे ये यूएसबी टाइप सी डोंगल जैसा सेम दिखता है, बट आपको यहाँ पे चार यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं जो कि आपको यहाँ पे यूएसबी 3.0 मिलते हैं, जो कि काफी ज्यादा फास्ट होंगे। और साथ में आपको यहाँ पे एक छोटा सा एलईडी लाइट भी मिलता है। और वायर की क्वालिटी सबसे ज्यादा मुझे यार बढ़िया लगी है, काफी ज्यादा टफ वायर है, काफी ज्यादा स्टिफ वायर है, जो कि काफी ज्यादा सही लगता है मुझे। और यहाँ पे ये जो वायर है बहुत ज्यादा मोटा भी है, तो डेफिनेटली ये जो है जल्दी से कटेगा नहीं। और ये जो पोर्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये भी यहाँ पे यूएसबी 3.0 है।
तो डेफिनेटली ये जो पोर्ट है आपका यहाँ पे काफ़ी तगड़ा काम करेगा और बिल्ड क्वालिटी के मामले में काफ़ी ज़्यादा सही है। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी है कि यहाँ पे इसकी प्राइसिंग जो है वो सिर्फ और सिर्फ हज़ार रुपये है। हज़ार रुपये अगर आपको यहाँ पे ज़्यादा लग रहा है, कुछ कुछ लोगों को मुझे पता है लगेगा हज़ार रुपये ज़्यादा, बट आप इसके चारों पोर्ट को एक साथ यूज़ करते हैं तो यहाँ पे ये जो है बिल्कुल भी लैग या फिर हैंग नहीं मारता। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे यूएसबी हब्स यूज़ करे हैं। नॉर्मल हब्स में क्या होता है कि चार पोर्ट को अगर आप यहाँ पे एक साथ में यूज़ करते हैं तो वो चार पोर्ट जो है बार बार रिस्टार्ट होते हैं या फिर जो है लैग मारते हैं, बट ये वाला हब जो है यहाँ पे बिल्कुल भी लैग नहीं मारेगा, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया चीज लगी मुझे यहाँ पे। साथ में इसमें आपको पूरे एक साल का वारंटी देखने को मिलता है और प्लस यहाँ पे वन मंथ एक्स्ट्रा वारंटी भी देखने को मिलती है, जो कि काफी सही चीज लगी है। और आप इनके वेबसाइट के अंदर जा करके जो है आप यहाँ पे वारंटी वगैरह क्लेम कर सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे खुद वेरीफाई करा हुआ है। अगला प्रोडक्ट है इनका यहाँ पे माउस और कीबोर्ड कॉम्बो, जो कि मैं यहाँ पे खुद यूज कर रहा था अपने सेकेंडरी पीसी के साथ, जो मेरा यहाँ पे विंडोज वाला पीसी है पुराना वाला, उसके साथ मैं यहाँ पे यूज कर रहा था इसे। और ये जो है एक वायरलेस कॉम्बो है। आपको पता होगा कि वायरलेस कॉम्बो मार्केट में मिलते हैं, वो सारे पंद्रह सौ रुपये से लेकर के दो हज़ार रुपये के अराउंड आपको देखने को मिलते हैं। बट ये जो है ये यहाँ पे आपको सिर्फ हज़ार रुपए में कीबोर्ड और माउस दोनों ही आपको वायरलेस देखने को मिल जाएंगे। और सबसे बढ़िया चीज़ मुझे ये लगी है कि यहाँ पे आपको इस कीबोर्ड के साथ आर्म रेस्ट भी देखने को मिलता है। इसका जो आर्म रेस्ट है उसमें जो है बिल्कुल भी आपको प्लास्टिक में कोई भी तरीके का जो है यहाँ पे चीपनेस देखने को नहीं मिलेगा। बहुत ही अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक यूज करी गई है। कीज जो है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। हालांकि दोस्तों चिकलेट टाइप के कीज है, जैसे कि आपको यहाँ पे लैपटॉप वगैरह में देखने को मिलते हैं वो वाले कीज है, बट यहाँ पे जो कीज है वो काफी ज्यादा बढ़िया काम करते हैं, काफी ज्यादा टैक्टाइल फील के साथ आते हैं। और सबसे बढ़िया चीज मुझे लगी है इसके ऊपर का फॉन्ट एकदम क्लियर तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं, सारे फॉन्ट जो है एकदम क्लियर तरीके से दिखाई देते हैं। और ऑल ओवर जो है मुझे इसका मैट फिनिश भी काफी ज्यादा सही लगा, क्योंकि यहाँ पे अगर ग्लॉसी फिनिश होता है तो उसमें स्क्रैचेस वगैरह जल्दी आ जाते हैं और फिर वो स्क्रैचेस उतने अच्छे नहीं लगते देखने में। वहीं पे जो है इनका ये माउस आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको ये लैब केयर का लोगो देखने को मिल जाएगा। माउस जो है काफी ज्यादा क्लिकी बटन के साथ आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप सुन पा रहे हैं यहाँ पे जो बटन है काफी ज्यादा क्लिकी बटन है। साथ में यहाँ पे जो ये स्क्रॉल व्हील दिया गया है बहुत ही सही और बहुत ही स्मूथ है। हजार रुपए के अंडर में आपको ऐसी क्वालिटी देखने को मिल रही है जो कि काफी ज्यादा तगड़ी चीज मुझे लगी है। ये जो कॉम्बिनेशन है माउस और कीबोर्ड का, ये यहाँ पे एक ही डोंगल पे काम कर जाता है। उस डोंगल को आपको सिर्फ प्लग करना है और डायरेक्ट आपको यहाँ पे शुरू कर देना है इसको यूज करना। बिल्कुल भी आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना है। बॉक्स के अंदर जो है बैटरीज भी प्रोवाइड करी थी, जो कि मुझे अच्छा लगा चीज। और साथ में जो है यहाँ पे आपको ये एलईडी लाइट्स भी देखने को मिलती है। जैसे आप यहाँ पे caps lock on and off करोगे तो आपको ये एलईडी लाइट्स देखने को मिलेंगी। और बैटरी वाले कीबोर्ड में मैंने यहाँ पे देखा है या फिर वायरलेस कीबोर्ड में मैंने यहाँ पे देखा है कि काफी बार जो है ब्रांड्स ये वाली जो एलईडी लाइट्स है वो यहाँ पे मिस कर जाती है, बट यहाँ पे आपको डेफिनेटली ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं।
नम लॉक, कैप्स लॉक अगर आप ऑन ऑफ करते हैं तो आपको जो है ये सारे एलईडीज देखने को मिलेंगे। साथ में ये एक फुल साइज कीबोर्ड है तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ जो है सारे वॉल्यूम कंट्रोल्स भी देखने को मिलेंगे और यहाँ पे प्ले पॉज का भी जो है आपको बटन देखने को मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया चीज लगा है। और यहाँ पे ओवरऑल जो है सारी फंक्शन कीज और सारे कीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ये एक फुल साइज कीबोर्ड है और काफी सही लगा है मुझे। यहाँ पे इसको मैं अराउंड एक हफ्ते से यूज कर रहा हूँ। कीज काफी ज्यादा बढ़िया है, ड्यूरेबिलिटी काफी सही है इसकी और हजार रुपए के अंडर में आपको ये कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो मिल रहा है, जो कि मुझे काफी ज्यादा सही लगा है। और ये है इसका डब्बा। यहाँ पे मुझे एक चीज जो खराब लगा है वो है यहाँ पे ये इनके पैकेजिंग में इनको ये एक्टर्स लोगों की फोटो लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे अगर कोई देख रहा है लैब केयर से यार तो प्लीज यहाँ पे पैकेजिंग थोड़ा सा यहाँ पे मिनिमलिस्टिक होना चाहिए, जैसे कि इनके नेक्स्ट प्रोडक्ट का जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसका पैकेजिंग एकदम मिनिमल किया गया है। यहाँ पे अगर आप कर सकते हैं तो यहाँ पे प्लीज ये एक्टर्स लोगों के फोटो ना लगाए, थोड़ा सा अनप्रोफेशनल टाइप लगता है। बाकी यहाँ पे जो है आपको इसमें तीन साल की वारंटी देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया चीज लगी है मुझे। तीन साल की वारंटी एक माउस और कीबोर्ड के अंदर, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया चीज है। और ये वारंटी भी आप यहाँ पे इनके वेबसाइट के अंदर जाके क्लेम कर सकते हैं। और आखिरी में मुझे लगा है इनका सबसे बढ़िया प्रोडक्ट, जो कि है ये gaming mouse लैब केयर की तरफ से, जिसमें भी आपको एक साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। एल ए टी इसका यहाँ पे मॉडल नंबर है और इसकी पैकेजिंग मुझे बहुत ही मिनिमल लगी है यार। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी एक्टर वगैरह का फोटो नहीं लगाया गया है, काफ़ी मिनिमल पैकेजिंग है। तो बॉक्स ओपन करते ही आपको जो है यहाँ पे सबसे पहले माउस मिल जाएगा और ये है वो माउस, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको एक छोटा सा लैब केयर का लोगो देखने को मिलेगा, जिसके अंदर भी आपको आरजीबी मिल जाएगा। और सबसे बढ़िया चीज मुझे इसकी ये लगती है कि इसमें आपको जो है ब्रेडेड केबल देखने को मिलता है, जो कि काफी अच्छा खासा लंबा है। यहाँ पे काफी सही चीज लगी है मुझे। यहाँ पे इसका जो यूएसबी पोर्ट दिया गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें भी गेमिंग वाइब्स आपको देखने को मिलेंगी, गेमिंग डिजाइन थोड़ा सा देखने को मिलेगा। ये है माउस। माउस में जो है आपको यहाँ पे मैट फिनिशिंग दी गई है और मुझे ये मैट फिनिशिंग काफी ज्यादा सही लगा है, क्योंकि यहाँ पे जो है हाथ में पकड़ने में काफी एक अच्छा ग्रिप देगा। और डेफिनेटली इसका जो शेप है वो यहाँ पे एक अर्गोनॉमिक माउस जैसा है, क्योंकि यहाँ पे डेफिनेटली आप यहाँ पे घंटों तक गेमिंग करोगे तो आपको जो है यहाँ पे एक अर्गोनॉमिक और एक कंफर्टेबल माउस मिलना चाहिए। और डेफिनेटली मुझे जो ये माउस है काफी ज्यादा कंफर्टेबल लगा है हाथों में। अगर आपको मैं पास से दिखाना चाहूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना कंफर्टेबल तरीके से जो है मेरे हाथ में यहाँ पे ये बैठ रहा है। यहाँ पे आपको जो है काफी सारे बटन्स देखने को मिल जाते हैं, एक दो तीन चार पाँच। इसके व्हील के अंदर भी आपको एक बटन देखने को मिलता है, छह बटन्स आपको यहाँ पे टोटल देखने को मिल जाते हैं। और इसमें आपको ये जो लेफ्ट और राइट की क्लिक बटन्स हैं, इसमें आपको वानो के स्विचेस देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। इसी कारण से यहाँ पे ये जो क्लिक की आवाज है वो बहुत ज्यादा सेटिस्फाइंग है और काफी ज्यादा बढ़िया फील दे रहा है यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे इसको क्लिक कर रहे हैं। व्हील की बात करूँ, स्क्रोलिंग व्हील की बात करूँ तो काफी अच्छे ग्रिप के साथ और काफी स्मूथ यहाँ पे जो है मुझे लग रहा है इसका जो व्हील है और ओवरऑल यहाँ पे जो है बटन्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबली प्रेस हो रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं आरजीबी इसका कुछ इस प्रकार का देखने में लगता है और इसका जो ये आरजीबी स्ट्रिप है वो यहाँ पे डेफिनेटली जो है कस्टमाइजेबल है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ये साइड से देखने में और ओवरऑल जो है काफ़ी एक बढ़िया फील दे रहा है आपको यहाँ पे। और इसके सबसे बेहतरीन चीज़ की बात करूँ तो वो है इसका प्राइसिंग। प्राइसिंग जो है आप इसका सुनोगे तो आप जो है बहुत चक्के रह जाओगे। यहाँ पे ये जो है आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में मिल जाता है। डेफिनेटली पाँच सौ रुपये के हिसाब से इसमें आपको छः प्रोग्रामेबल बटन्स देखने को मिलते हैं, साथ में इसमें आपको वेरिएबल डीपीआई भी देखने को मिलता है सात हज़ार चार सौ डीपीआई तक। साथ में यहाँ पे आपको आरजीबी भी देखने को मिलता है जिसको आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। और ओवरऑल जो है ये माउस जो है काफ़ी एक तगड़ा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट निकल करके आता है। पाँच सौ रुपये में आपको एक gaming mouse मिल रहा है सारे बढ़िया फीचर्स के साथ। ओवरऑल यहाँ पे जो है इसमें आपको ब्रेडेड केबल वगैरह भी मिल जाता है। तो डेफिनेटली पाँच सौ रुपये के अंडर में मुझे ये एक काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी माउस लगता है यहाँ पे। ओवरऑल जो है मुझे ये लैब केयर जो ब्रांड है मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने जो है मार्केट में बाकी लोगों के कंपैरिजन में यहाँ पे जो है कम प्राइस में काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड करी हैं, जैसे कि ये यूएसबी टाइप सी वाला डोंगल जिसमें आपको काफ़ी तगड़े फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। साथ में इनका जो वायरलेस कॉम्बो था कीबोर्ड और माउस वाला वो भी काफ़ी सही लगा मुझे। और साथ में सबसे बेस्ट प्रोडक्ट जो लगा मुझे इनका वो है ये माउस। पाँच सौ रुपये के अंडर में आपको ये तगड़ा gaming mouse देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे काफ़ी सही चीज़ लगी है। ओवरऑल जो है ये ब्रांड काफ़ी सही निकला। और अगर आप ऐसे ही कोई ब्रांड मुझे बताना चाहते हैं जिसका मैं आपको वीडियो बना के दूं तो आप यहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। बाकी ये सारे जो प्रोडक्ट्स हैं इनका लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।